हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे छह ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर, जो कि वर्ल्ड कप का पहला सेमीफाइनल मुकाबला इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच खेला जाएगा इसके लिए। तो दोस्तों, इस मुकाबले में आपको टीम बनाते समय बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही होगी, क्योंकि दोनों टीम्स के बहुत सारे प्लेयर्स यहाँ पर देखिएगा तो अच्छे फॉर्म में हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम लोग स्मॉल लीग की टीम कॉम्बिनेशन देखेंगे, उसके बाद बाकी जितनी भी टीम रहेगी सारी की सारी टीम ग्रैंड लीग की रहने वाली है। तो मैं आप लोग से बस यही चाहता हूं दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दिए जिससे मुझे मोटिवेशन मिलती रहे और मैं आप लोग के लिए इससे भी बेहतरीन वीडियो लाता रहूं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से। तो यहाँ पर दोस्तों आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, केएल राहुल, डेविन कॉनवे और टॉम लैथम। तो टॉम लैथम का बैटिंग ऑर्डर नीचे है। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग केएल राहुल को लेकर चलेंगे। डेविन कॉनवे दोस्तों ओपनिंग करेंगे, लेकिन पिछली बार इंडिया के खिलाफ खेले थे इस वर्ल्ड कप में तो जीरो रन बनाए थे। अब इसके बाद बात करते हैं दोस्तों बैटिंग सेक्शन से। तो सबसे पहले रोहित शर्मा और विराट कोहली को लेकर चलेंगे, जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। उसके बाद न्यूजीलैंड की तरफ से केन विलियमसन और डेरी मिचेल। तो यहाँ पर हम लोग चार बैट्समैन के साथ जाएंगे। बाकी दोस्तों आप लोग शुभमन गिल को ले सकते हैं प्लेयर्स को रोटेट करके, और श्रेयस अय्यर आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए ही बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। अब इसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले लेंगे रचिन रविंद्रा को, जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे। फिर रविंद्र जडेजा जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और ये दोस्तों ओपनिंग भी करेंगे और अभी तक तीन शतक लगा चुके हैं। अब बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों हम लोग लेकर चलेंगे मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह को। दोनों टीम्स की तरफ से फास्ट बॉलर पर ज़्यादा फोकस करेंगे, क्योंकि यहाँ पर फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिलती है। और नीचे से दोस्तों यहाँ पर ट्रेंट बोल्ट को लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग ले सकते हैं मिचेल सेंटनर को, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर लॉकी फर्गुसन को। तो लॉकी फर्गुसन को पिछला मुकाबला में दो विकेट मिला था, तो उस हिसाब से इनको भी ले सकते हैं। लेकिन मैं सेंटनर को लेकर चलूँगा, जो कि न्यूजीलैंड की तरफ से अभी सबसे ज़्यादा सोलह विकेट लिए हैं, जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे। या तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग जी फिलिप्स को भी ले सकते हैं। आप कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो दोस्तों इस मुकाबले में आपको सेफ ऑप्शन रहेंगे विराट कोहली, क्योंकि बड़े मैच में बड़े प्लेयर्स ज़्यादातर परफॉर्मेंस करते हैं। और वाइस कैप्टन यहाँ पर आप लोग केन विलियमसन, नहीं तो दोस्तों रचिन रविंद्रा को बना सकते हैं, जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे। और फाइनल टीम के लिए आप सभी लोग Telegram पर जल्द से जल्द जाकर जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद बाकी सारी ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये रहने वाली यहाँ पर हमारी टीम की प्रीव्यू, जिसमें मैंने एक विकेट कीपर के राहुल को लिया, कप्तान विराट कोहली, वाइस कप्तान रचिन रविंद्रा। दोनों टीम्स की तरफ से मैंने टॉप ऑर्डर में दो दो बैट्समैन लिया है, यहाँ पर तीन ऑलराउंडर और यहाँ पर मैंने तीन बॉलर को लिया हुआ है। और यहाँ पर आप लोग मिचेल सेंटनर की जगह पर लॉकी फर्गूसन या टीम सऊदी को ले सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं दूसरी टीम के ऊपर, जो कि हमारी ग्रैंड लीग की टीम रहेगी। और यहाँ पर दोस्तों जो मेरी कॉम्बिनेशन ये रहेगी कि ये जो मेरी टीम है ये भी बैलेंस टीम रहेगी, लेकिन यहाँ पर मैं कुछ प्लेयर्स को रोटेट किया हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पर मैं ले रहा हूँ डेविन कॉनवे को, और इन्हीं को मैं कप्तान बना रहा हूँ, क्योंकि विकेट कीपिंग में सभी लोग केएल राहुल पर ज़्यादा फोकस करेंगे, क्योंकि पिछले मुकाबले में केएल राहुल शतक मारकर आ रहे हैं। सभी लोग दोस्तों डेविन कॉनवे को इग्नोर कर देंगे।
और ये सभी लोग मतलब ज़्यादातर लोग इग्नोर ही अभी तक कर दिए हैं, पचास परसेंट लोग ही लिए हैं लगभग। लेकिन दोस्तों ये ओपनिंग करेंगे और इस साल वर्ल्ड कप में शतक बना चुके हैं अपने पहले मुकाबले में ही। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारे कप्तान रहेंगे ये और शुभमन गिल हमारे वाइस कप्तान रहेंगे। पूरी बैलेंस टीम है दोस्तों ये भी। और यहाँ पर दोस्तों मैंने लिया हूँ विराट कोहली, रोहित शर्मा, शुभमन गिल। यहाँ पर दोस्तों के राहुल की जगह पर मैं शुभमन गिल को ले लिया हूँ इंडिया की तरफ से। बाकी दोस्तों मैंने केन विलियमसन को लिया है। यहाँ पर मैं दोस्तों और कोई बैट्समैन नहीं लिया हूँ न्यूजीलैंड की तरफ से। ऑलराउंडर में मैंने यहाँ पर रिचर्ड रविंद्रा को लिया है जो कि दोस्तों ओपनिंग करेंगे। ग्लेन फिलिप्स को लिया हूँ जो कि मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन है, बॉलिंग भी करा रहे हैं और शानदार विकेट भी ले रहे हैं। और बाकी दोस्तों मैंने रविंद्र जडेजा और मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह को लिया है। इंडिया की तरफ से तीन बॉलर को मैंने लिया और ऑलराउंडर मिलाकर न्यूजीलैंड की तरफ से भी मैंने तीन बॉलर को लिया हुआ है। तो ये दोस्तों मेरी जो हो गई दूसरी टीम जो कि ग्रैंड लीग की टीम रहेगी और पूरी बैलेंस टीम ये भी रहेगी। और इस टीम के साथ आप लोग छोटी मोटी मतलब ग्रैंड लीग में और स्मॉल लीग में ज्वाइन कर सकते हैं। अब दोस्तों इसके बाद बात कर लेते हैं जो हमारी तीसरी टीम रहेगी जो कि इंडिया को फेवर करते हुए रहने वाली है। इस मुकाबले में अगर इंडिया टीम टॉस जीतेगी तो इस टीम के साथ आप लोग बेझिझक जा सकते हैं और ये आप लोग की बहुत ही अच्छा खासा रैंक दिला कर देगी। जो है यहाँ पर हमारे कप्तान रहेंगे रोहित शर्मा और वाइस कप्तान यहाँ पर डेरी मिचेल। यहाँ पर जो मेरी टीम कॉम्बिनेशन ये रहेगी कि मैं ये सोचकर टीम बना रहा हूँ कि इंडिया टीम यहाँ पर वन साइडेड जीतेगी क्योंकि लगातार नौ मुकाबले जीतते हुए आ रही है। और दोस्तों इस मुकाबले के ऊपर हम लोग एनालिसिस वाले वीडियो कर चुके हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी तक नहीं देखी है तो जाकर चैनल पर भी देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं ये सोचकर टीम बना रहा हूँ कि इंडिया की बैट्समैन अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे और बॉलर्स विकेट लेंगे। तो जो टॉप ऑर्डर का मैंने तीन बैट्समैन लिया हूँ दोस्तों, रोहित शर्मा, विराट कोहली और यहाँ पर शुभमन गिल को मैं ले रहा हूँ। और वहीं दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज तीनों मैंने फास्ट बॉलर को लिया और यहाँ पर मैं ले रहा हूँ रविंद्र जडेजा एक स्पिनर को। तो यहाँ पर मैं ये सोचकर टीम बना रहा हूँ कि इंडिया के बैट्समैन और बॉलर्स अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। तो दोस्तों उस हिसाब से यहाँ पर मेरी टीम कॉम्बिनेशन रहेगी। और जाहिर सी बात है मैं मैं इंडिया के बॉलर्स पर फोकस कर रहा हूं तो मुझे ज़्यादा न्यूजीलैंड के बैट्समैन को नहीं लेना है क्योंकि दोस्तों वो लोग जल्दी आउट होंगे तभी ना दोस्तों इनको विकेट मिलेगा। तो मैंने यहाँ पर केवल एक ओपनर मतलब लिया है दोस्तों रविंद्रा को और इधर से डेवन कॉनवे दोनों ओपनर को मैं ले रहा हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं विकेट कीपर में के राहुल को भी ले सकता हूँ या तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर टॉम लैथम को ले सकते हैं, लेकिन उनका बैटिंग ऑर्डर ज़्यादा नीचे, इसलिए दोस्तों मैं इन्हीं को ले लिया हूँ। बाकी दोस्तों मैं डेरी मिचल जो कि मिडल ऑर्डर में आएंगे बैटिंग कर रहे हैं उनको मैंने यहाँ पर वाइस कप्तान बनाया है और रचिन रविंद्रा के जगह पर यहाँ पर आप लोग चाहें तो केन विलियमसन को ले सकते हैं, नहीं तो दोस्तों ग्लेन फिलिप्स को भी ले सकते हैं। तो ये मेरी उस हिसाब से कॉम्बिनेशन हो गई। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर हमारी चौथी टीम के ऊपर, जो कि दोस्तों एक और जो मेरी टीम है पूरी पूरी इंडिया को फेवर करते हुए है। यहाँ पर दोस्तों मैं केवल लिया हूँ दोस्तों ऑलराउंडर्स पर ज़्यादा फोकस किया हूँ क्योंकि न्यूजीलैंड के ऑलराउंडर्स ज़्यादातर मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं। केन विलियमसन जो कि हमारे कप्तान रहेंगे, जो कि कप्तान है दोस्तों, फर्स्ट डाउन आएंगे बैटिंग करने। वाइस कप्तान मोहम्मद सिराज को मैं बना रहा हूँ। इधर से मैं तीन बॉलर को ले रहा हूँ, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज। और यहाँ पर आप लोग नोटिस कर रहे होंगे क्योंकि मैं एक प्लेयर पर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आप लोग एक प्लेयर पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा और उसी को कप्तान वाइस कप्तान बनाइएगा हर टीम में, तो अगर वो फ्लॉप हो जाता है तो आपकी सारी टीम फ्लॉप हो जाएगी। तो आप लोग को ग्रैंड लीग में प्लेयर्स को रोटेट करके बनाना चाहिए।
यहाँ पर हमारे कप्तान रहेंगे केन विलियमसन, वाइस कप्तान मोहम्मद सिराज। मैं यहाँ पर दोस्तों टॉप ऑर्डर पर ज़्यादा फोकस किया हूँ इंडिया की तरफ से, शुभमन गिल, विराट कोहली, रोहित शर्मा और केएल राहुल। और यहाँ पर मैं ऐसे ऐसे बॉलर को लिया हूँ जो कि दोस्तों मिडिल ओवर में आएंगे बॉलिंग कराने 20 से 25-30 ओवर में। रविंद्र मिचेल सेंटनर और ग्लेन फिलिप्स तीनों स्पिनर हैं। मैंने कोई फास्ट बॉलर को नहीं लिया क्योंकि मैं ये सोच रहा हूँ कि इंडिया का टॉप ऑर्डर अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे और इधर से दोस्तों तीन बॉलर को विकेट मिलेगी। तो उस हिसाब से मेरी ये चौथी टीम है जो कि ये भी इंडिया का फेवर करते हुए रहने वाली है। अब दोस्तों इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर हमारी पांचवी टीम के ऊपर जो कि न्यूजीलैंड को फेवर करते हुए रहेगी। और यहाँ पर मैं न्यूजीलैंड की तरफ से दोनों ओपनर को लिया हूँ, डेविन कॉनवे, रविंद्र रचिन रविंद्रा जो कि हमारे कप्तान रहेंगे। और इधर से मैं दोस्तों फर्स्ट डाउन आएंगे बैटिंग करने, केन विलियमसन इनको भी लिया हूँ और लो ऑर्डर के बैट्समैन मिचेल सेंटनर को भी ले रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोग मिचेल सेंटनर की जगह पर डेरी मिचेल को भी ले सकते हैं। बाकी दोस्तों मैं यहाँ पर ट्रेंट बोल्ट को वाइस कप्तान बना रहा हूँ क्योंकि मैं इंडिया की तरफ से दोनों ओपनर्स को नहीं ले रहा हूँ। और यहाँ पर मैं साउथ ऑफ न्यूजीलैंड की तरफ से दोनों ऐसे बॉलर को लिया हूँ जो कि पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे, ट्रेंट बोल्ट और टीम सऊदी। और मैं ये सोचकर टीम बना रहा हूँ कि इंडिया के टॉप ऑर्डर के दोनों ओपनर्स फ्लॉप हो जाएंगे, रोहित शर्मा और शुभमन गिल, जिनको 90% लोग अपनी टीम में लेकर रखेंगे। तो अगर वो लोग दोनों आउट हो जाते हैं तो आप बचे हुए 10% लोगों में आ जाइएगा जो कि उनको नहीं लिए रहेंगे, तो आपके जीतने की चांसेस और भी बढ़ जाएगी। और यहाँ पर मैं दोनों ऐसे बॉलर को लिया हूँ जो कि पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे। बाकी दोस्तों मैंने यहाँ पर श्रेयस अय्यर को लिया, विराट कोहली और केएल राहुल को ले रहा हूँ जो कि दोस्तों लो ऑर्डर के बैट्समैन है, मिडिल ऑर्डर के। और यहाँ पर मैं दो बॉलर ले रहा हूँ दोस्तों ऑलराउंडर मिलाकर रविंद्र जडेजा और मोहम्मद शमी इंडिया की तरफ से। तो ये होगी दोस्तों मेरी पांचवी टीम जो कि दोस्तों न्यूजीलैंड को फेवर करते हुए रहेगी। और यहाँ पर मैं ये सोचकर टीम बना रहा हूँ कि न्यूजीलैंड की टीम टॉस जीतेगी और मैच भी जीतेगी। अब दोस्तों इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर हमारी छठी और आखिरी टीम के ऊपर। तो ये भी दोस्तों हमारे न्यूजीलैंड को थोड़ा बहुत फेवर करते हुए टीम है। यहाँ पर दोस्तों मैं इंडिया की तरफ से केवल एक ओपनर लिया हूँ, शुभमन गिल। और बाकी दोस्तों जो हमारे कप्तान रहेंगे मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन रविंद्र जडेजा जो कि आएंगे नीचे बैटिंग करने, मिचेल सेंटनर दोनों स्पिन बॉलर हैं। यहाँ पर मैं दोनों ऑलराउंडर्स को कप्तान वाइस कप्तान किया हूँ क्योंकि दोस्तों इनको बहुत अच्छा विकेट मिला है। पिछले मुकाबले में तो पाँच विकेट लिए थे दोस्तों, मतलब इसके पिछले मुकाबले में दोस्तों रविंद्र जडेजा। और इधर से दोस्तों मैं डेविन कॉनवे को ले रहा हूँ, केन विलियमसन, मिचेल सेंटनर और मतलब डेरी मिचेल। और बाकी दोस्तों मैंने यहाँ पर लिया है विराट कोहली, ग्लेन मैक्सवेल, सूर्य कुमार यादव और मोहम्मद शमी। और यहाँ पर मैं मोहम्मद सिराज दो बॉलर और लॉकी फर्गूसन को ले रहा हूँ। तो सिंपल सी दोस्तों ये जो मेरी टीम है पूरी मिडल ऑर्डर को फेवर करते हुए टीम है। यहाँ पर मैं मिडल ऑर्डर के प्लेयर्स पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, जैसे दोस्तों यहाँ पर रविंद्र जडेजा, सूर्य कुमार यादव, डेरी मिचेल हो गए। और यहाँ पर दोस्तों मतलब मिडल ऑर्डर के प्लेयर्स पर मैं यहाँ पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी टीम कॉम्बिनेशन। जो लोग अभी तक वीडियो देख रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि आगे के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।